इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं कि HNI category आखिर आईपीओ में काम कैसे करती है, इसके अलॉटमेंट के क्या रूल्स होते हैं और ये खुद भी दो कैटेगरी के अंदर डिवाइड होती है, तो आपको अप्लाई कैसे करना है HNI category के अंदर। तो गाइस ये सारी जानकारी देने वाला हूं इस वीडियो के अंदर, तो पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। साथ में गाइस बताना चाहूंगा, इसके पहले भी अगर आपको अपने आईपीओ के चांसेस इंक्रीज करने हैं, मैंने डेडिकेट वीडियो बना रखा है। साथ में अगर आपको जीरो कॉस्ट और ओपनिंग और एएमसी के साथ में एक्सक्लूसिव लिंक चाहिए डीमैट अकाउंट की, तो वो भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। अब देखिए गाइस बात करते हैं कि HNI category होती क्या है। तो देखिए ये बेसिकली हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स कहलाते हैं और ये एनआईआई यानी कि नॉन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर के अंदर फॉल करते हैं। तो देखिए हम जब भी आईपीओ के अंदर अप्लाई करते हैं, पहली जो कैटेगरी होती है वो हमारी रिटेल कैटेगरी होती है, जहां पे आपको दो लाख रुपए से कम की एप्लीकेशन यहाँ पे अप्लाई करनी पड़ती है। अब ये कैटेगरी गाइस जो है इसमें रिजर्वेशन यहाँ पे होता है इनका thirty five percent of the total IPO offer, यानी कि अगर पाँच सौ करोड़ का आईपीओ ऑफर है तो उसके अंदर thirty five percent reservation retail investor का यहाँ पे रहेगा। तो जो भी आप चौदह से पंद्रह हजार रुपए ब्लॉक करते हैं यूपीआई मैंडेट के थ्रू, वो सारे के सारे रिटेल कैटेगरी के अंदर आते हैं जब भी आपको दो लाख से नीचे की एप्लीकेशन लगानी है। अब गाइस इसमें काम करता है आपका लॉटरी सिस्टम। अगर आईपीओ यहाँ पे ओवर सब्सक्राइब हो जाता है तो यहाँ पे आपको जो लॉट मिलेगा वो एक लॉट मिलता है मिनिमम, वो भी अगर आपका लक हुआ तो। आपने गाइस यहाँ पे अच्छी बात यह है कि आप अपनी जो बिड होती है उसको कभी भी डिलीट कर सकते हो, मॉडिफाई कर सकते हो, यानी कि अपनी जो आईपीओ की एप्लीकेशन है लगाने के बाद में आप उसको कैंसिल भी कर सकते हो। अब गाइस रिटेल के बाद में जो नंबर आता है वो एनएनआई का आता है, जिसके अंदर एनआरआई, एचयूएफ, कॉर्पोरेट इंडिविजुअल सब शामिल होते हैं और इसके अंदर जो एप्लीकेशन का अमाउंट होता है वो दो लाख के ऊपर होता है और इसी के अंदर आपके हाई नेटवर्थ जो इंडिविजुअल्स होते हैं वो यहाँ पे फॉल करते हैं। अब गाइस इनको भी रिजर्वेशन मिला हुआ है फिफ्टीन परसेंट का, तो जैसे रिटेल को थर्टी फाइव परसेंट का मिला हुआ है, इनको भी यहाँ पे फिफ्टीन परसेंट का total IPO of the offer का रिजर्वेशन मिला हुआ है। अब गाइस ये जो HNI category होती है ना, वो भी दो पार्ट के अंदर यहाँ पे डिवाइड होती है। एक होती है स्मॉल HNI जिसको हम लोग एस HNI बोलते हैं, एक होती है big HNI जिसको हम लोग बी HNI बोलते हैं। तो अगर दो से दस लाख के बीच में एप्लीकेशन है तो वो एस HNI के अंदर फॉल करेगी, दस लाख के जो बियॉन्ड वाली एप्लीकेशन है वो बी HNI के अंदर फॉल करती है। और यहाँ पे भी रिजर्वेशन होता है, ये जो फिफ्टीन परसेंट है, पांच परसेंट जो है स्मॉल HNI को यहाँ पे जो है रिजर्व होता है और दस परसेंट जो है वो big HNI को यहाँ पे रिजर्व होता है। अब गाइस यहाँ पे अलोकेशन कैसे काम करता है, तो पहले अगर मैं सेबी के रूल की बात करूं दो हज़ार बाईस के अंदर, तो वहां पे प्रोपोर्शनेट बेसिस पे चलता था और यहाँ पे क्या करते थे, जितने भी अमीर लोग हैं वो बैंकों से लोन ले लेके भी यहाँ पे आईपीओ के लिए अप्लाई करते थे, क्योंकि जिसकी सबसे ज्यादा बड़ी एप्लीकेशन होगी उसको यहाँ पे चांसेस इंक्रीज हो जाते थे। लेकिन सेबी ने इस रूल को यहाँ पे चेंज किया। अब यहाँ पे भी जो है लॉटरी सिस्टम बेसिकली वर्क करता है, जैसे कि रिटेल कैटेगरी के अंदर करता है। तो गाइस यहाँ पे भी अगर मान लीजिए आईपीओ यहाँ पे ओवर सब्सक्राइब हुआ तो यहाँ पे भी लॉटरी सिस्टम यहाँ पे काम करेगा। बस अच्छी बात यह, अगर आप एस HNI category के अंदर अप्लाई करते हैं तो जैसे रिटेल के अंदर हम लोगों को केवल एक ही लॉट मिलता है चौदह से पंद्रह हजार रुपए तक का, यहाँ पे जो मिनिमम बेस लॉट है वो दो लाख रुपए का होगा। यानी अगर आपका नंबर आ गया तो एटलीस्ट आपको दो लाख रुपए के वर्थ ऑफ the share तो मिलने ही वाले हैं। इसी तरह गाइस अगर मैं बी HNI category की बात करूं तो यहाँ पे आपकी एप्लीकेशन की जो अमाउंट है वो दस लाख के बियॉन्ड होती है और यहाँ पे भी आपका दस परसेंट रिजर्वेशन रहता है। और अलोकेशन के अंदर वही सेम चीज है, अगर आईपीओ ओवर सब्सक्राइब हुआ तो लॉटरी सिस्टम यहाँ पे भी काम करेगा और यहाँ पे भी मिनिमम जो बेस लॉट है वो 10 लाख का रहेगा, यानी कि अगर आपका नंबर निकल गया तो एटलीस्ट 10 लाख रुपए तक के शेयर आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। अब जैसे गाइस यहाँ पे आप स्क्रीन के सामने देख सकते हो, जैसे कि अभी मैं आइनॉक्स इंडिया का आईपीओ का यहाँ पे सब्सक्रिप्शन स्टेटस देख रहा हूँ, तो यहाँ पे भी अगर आप एनएसई की वेबसाइट के ऊपर सब्सक्रिप्शन का किसी भी आईपीओ का स्टेटस देखोगे तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो एनएनआई के अंदर आपको दो कैटेगरी मिलने वाली है, एक तो मिलने वाली है 10 लाख के बियॉन्ड वाली, एक मिलने वाली है 2 से 10 लाख वाली। तो इसमें आप सिंपली तरीके से इंडिविजुअल का जितना भी पार्टिसिपेट जो कर रहे हैं वो पूरा का पूरा सब्सक्रिप्शन स्टेटस यहाँ पे इजीली तरीके से आप चेकआउट कर सकते हो। अब देखिए गाइस, अगर मैं रूल्स की यहाँ पे बात करूं तो ध्यान रखिएगा यहाँ पे रिटेल की तरह काम नहीं करता है कि आपने आईपीओ की एप्लीकेशन एक बार लगा दी तो आप कभी भी डिलीट कर सकते हो। यहाँ पे HNI category के अंदर एक बार अगर आपने एप्लीकेशन लगा दी, मैंडेट वगैरह कर दिया, आपका अमाउंट जो है ब्लॉक हो गया, तो उस एप्लीकेशन को आप मॉडिफाई नहीं कर पाओगे, डिलीट नहीं कर पाओगे। इवन आप अपनी एप्लीकेशन साइज को रिड्यूस भी नहीं कर सकते। इसका मतलब क्या है, मान लीजिए आपने एप्लीकेशन लगाई 3 लाख की, अब 3 से अगर आप 4 लाख लेके जाना चाहते हो, इंक्रीज करना चाहते हो तो वो अलाउ है, लेकिन 3 लाख से मान लीजिए 2.5 लाख की करना चाहते हो तो वो चीज यहाँ पे अलाउ नहीं है। इसके अलावा गाइस यहाँ पे आपका जो कट ऑफ प्राइस होता है उसका आपको बॉक्स जो है मिलने वाला नहीं है। जैसे कि आपको रिटेल के अंदर जो है चेक करने का मिलता है कि कट ऑफ प्राइस के ऊपर लगा दो तो वो बॉक्स यहाँ पे डिसेबल हो जाता है जब भी आप HNI category से अप्लाई करते हो। साथ में गाइस इसका जो आईपीओ का विंडो है वो 4 बजे तक क्लोज हो जाता है, यानी जब भी आईपीओ बंद होने वाला होगा लास्ट डे के ऊपर तो आपको 4 बजे से पहले यहाँ पे बेट करनी पड़ेगी। साथ में गाइस अगर मैं यूपीआई मैंडेट की बात करूं तो केवल 5 लाख रुपए तक आप यूपीआई मैंडेट कर सकते हो। इसके बियॉन्ड अगर आपको करना है तो आपको नेट बैंकिंग के थ्रू एएसबीए फैसिलिटी यहाँ पे यूज में लेनी पड़ेगी। अब चलिए गाइस बताता हूं कि आपको अप्लाई कैसे करना है। तो इसके लिए मैं यहाँ पे सिंपली लेने वाला हूं एंजल वन के डीमैट अकाउंट को। अच्छी बात यह यहाँ पे आपको रिटेल और HNI दोनों टाइप के जो है कैटेगरी मिल जाती है। तो जैसे आप देख सकते हैं मैं अप्लाई now button के ऊपर क्लिक करूंगा और मैक्सिमम लॉट साइज यहाँ पे 34 बता रहा है। तो जैसे यहाँ पे मैं लॉट साइज यहाँ पे चेंज करता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे 20 डाला तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑटोमेटिकली इसने मेरे को वार्निंग दे दी कि आपकी जो एप्लीकेशन है 2 लाख के ऊपर जा चुकी है, तो आपका जो एप्लीकेशन है वो HNI category के अंदर यहाँ पे अप्लाई होने वाला है। अब गाइस अगर आपका डीमैट अकाउंट इस टाइप की सुविधा प्रोवाइड करता है तो बहुत ही अच्छी बात है। यहाँ पे सिंपली आपको अपने लॉट साइज को इंक्रीज करना होगा और इस तरह से आप 5 लाख रुपए तक की एप्लीकेशन डायरेक्टली अपने डीमैट अकाउंट के थ्रू यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। और वो सेम कहानी है, यूपीआई आईडी डालो, यूपीआई का मैंडेट आता है। और यहाँ पे जो है आईपीओ में गाइडलाइंस ये है यूपीआई के अंदर कि वैसे तो 1 लाख रुपए की लिमिट होती है, लेकिन इसके अंदर स्पेशली जो है आप 5 लाख रुपए तक का यूपीआई मैंडेट एक्सेप्ट कर सकते हो। आपने गाइस कई डीमैट अकाउंट ये चीजें प्रोवाइड नहीं करते हैं, तो इसकी मैं लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा अगर आपको जीरो कॉस्ट और ओपनिंग के ऊपर डीमैट अकाउंट खुलवाना है। अब देखिए गाइस अगर मैं एएसबी की बात करूं तो यार इसके लिए आपको अपनी नेट बैंकिंग के अंदर यहाँ पे लॉगिन वगैरह करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको आईपीओ एएसबी का सिंपली तरीके से सेक्शन वगैरह देखने को मिल जाता है। अब गाइस इसके अंदर क्या होगा, सबसे पहले आपको अपनी जो सीडीएसएल की आईडी होती है उसको यहाँ पे रजिस्टर कराना पड़ता है। तो यहाँ पे आपका जहाँ पे भी डीमैट अकाउंट है अपना 15 डिजिट का यहाँ पे डीमैट आईडी वगैरह डालकर आप यहाँ पे रजिस्टर करा सकते हैं। उसके बाद में गाइस यहाँ पे आपको अप्लाई now button के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको यहाँ पे सीडीएसएल का अकाउंट वगैरह दिख जाता है।
ऑलमोस्ट सभी नेट बैंकिंग के अंदर इसी टाइप का सेम प्रोसेस रहता है। फिर जिस भी आईपीओ कंपनी के अंदर आप पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, जैसे कि मैंने आइनॉक्स इंडिया यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया, अब इन्वेस्टर की जो कैटेगरी है यहाँ पे आपको दिख जाएगी, आप देख सकते हैं individual HNI more than 2 lakh rupees. जी हाँ, तो इसको आपको सिंपली सेलेक्ट करना है। और अच्छी बात क्या है, यहाँ पे आपके पास में कोई लिमिट नहीं है, बैंक के अंदर भाई जितना बैलेंस पड़ा हुआ है उतना ब्लॉक कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं HNI category के अंदर आपको शेयर्स डालने मिनिमम जो भी आप HNI का जो भी लॉट साइज वगैरह अप्लाई करना चाहते हैं। और यार इसकी भी आपको ट्रिक बता देता हूँ कि आपको लॉट साइज वगैरह कहाँ से मिलेंगे। तो इसके लिए आपको सिंपली चित्तौड़गढ़ की वेबसाइट पे जाना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या होगा, आईपीओ डैशबोर्ड के अंदर आपको मेन स्ट्रीम जो भी आईपीओ वगैरह चल रहे हैं वो आप ओपन कीजिए। थोड़ा सा अगर आप बॉटम में जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लॉट साइज आपको मिल जाता है। तो अगर आप मान लीजिए HNI category में अप्लाई करना चाहते हैं, 2 लाख तक आप अप्लाई करना चाहते हैं, उससे बियॉन्ड अप्लाई करना चाहते हैं, तो आप देख सकते हैं 14 लॉट मेरे को अप्लाई करने पड़ेंगे। इसके बाद में मैक्सिमम 68 हो गया। और अगर 10 लाख के मैं बियॉन्ड जाना चाहता हूं तो 69 लॉट मिनिमम मेरे को अप्लाई करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे सिंपली तरीके से आप शेयर्स वगैरह देख सकते हैं कि कितने यहाँ पे शेयर्स वगैरह है, तो उस तरीके से यहाँ पे आप अपनी प्राइस वगैरह डाल सकते हैं। प्लस यहाँ पे आपको कट ऑफ प्राइस का ऑप्शन नहीं दिखेगा, तो यहाँ पे आपको मैनुअली बेसिकली यहाँ पे प्राइस वगैरह डालनी पड़ेगी। तो गाइस आप लोगों को यहाँ पे समझ में आ गया होगा कि HNI category के अंदर 2 से 10 लाख के बीच और 10 से बियॉन्ड यहाँ पे आप कैसे अप्लाई कर सकते हो। साथ में गाइस बताना चाहूंगा, इसके अलावा भी हम लोगों ने आईपीओ के ऊपर कई सारे वीडियोस वगैरह बना रखे, मैं उनकी प्लेलिस्ट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। बाकी अगर आप लोगों के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स के अंदर बता सकते हैं। प्लस अगर ये वीडियो अच्छा लगा और जीरो कॉस्ट के ऊपर एएमसी के साथ ओपनिंग के साथ में डीमैट अकाउंट खुलवाना चाहते हैं specially for the IPO purpose, link मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। Thank you guys, thank you very much.